Hello friends, welcome to Studex page. इस Video में रूट का जोड़ करना सीखेंगे। सो बढ़ते हैं सीधे Video की ओर। आपके सामने पहला सवाल दिया गया है, रूट में तीन प्लस रूट में थ्री, इसको आपको जोड़ना है। रूट को सॉल्व करने से पहले ये जान लेते हैं कि रूट से पहले कोई भी अंक नहीं लिखा रहता है तो वहाँ पर एक ऑलरेडी पहले से ही लिखा रहता है, यानी कि रूट के आगे जब संख्या नहीं लिखा रहेगा तो वहाँ पर एक रहता है। जब एक रूट यहाँ पर है तो एक रूट यहाँ पर है, एक रूट एक रूट कितना हो जाएगा, टू रूट, थ्री रूट है तो थ्री रूट को एक बार लिख देंगे तो थ्री रूट, तो रूट में थ्री, यानी कि root three plus root three को जोड़ेंगे तो एक एक इसके आगे पहले से रहता है तो दो हो जाएगा, और दो रूट है तो एक बार लिख लेंगे, यानी कि दो रूट थ्री, यही हमारा इसका आंसर हो जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन है root two plus four root two. Root के पहले एक ही रहता है संख्या पहले से ही, और यहाँ पर चार दिया गया है तो चार एक को जोड़ेंगे तो पाँच आ जाएगा। पाँच रूट में टू दो बार है तो एक बार लिख देंगे रूट टू, यानी कि root two plus four root two को जोड़ेंगे तो फाइव रूट टू, यही हमारा आंसर हो जाएगा। अब तीसरा क्वेश्चन है five root two plus four root three. आपको सबसे पहले करना है रूट से पहले फाइव और रूट से पहले फोर को जोड़ लेना है। जब फाइव और फोर को जोड़ लेंगे तो नौ आ जाएगा, तो नौ को लिख लेंगे, और रूट में टू है, यहाँ पर रूट में टू है तो इसको एक बार लिख लेंगे तो रूट में टू, यानी कि five root two plus four root two is equal to nine root two, यही हो जाएगा आंसर। अब चौथा क्वेश्चन है three root five plus four root six. जब रूट में संख्या सेम रहता है तो वह रूट जुड़ता है, यहाँ पर संख्या अलग अलग है तो इसका कोई जोड़ नहीं होगा, यानी कि थ्री रूट में फाइव प्लस फोर रूट में सिक्स, इसका कोई हल नहीं होगा, तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। सो इस Video के माध्यम से रूट का जोड़ के बारे में सीखे हैं। सो प्लीज़ channel को SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा और लाइक ज़रूर दीजिएगा। Thanks for watching.